हेलो गाईज, वेलकम बैक टू माई चैनल ड्रामा स्रीज, आज मैं जिस ड्रामा की एक्स्प्लेइन करने जा रही हूँ, ये ड्रामा रोमैंस और रिवेंज से भड़ा पड़ा है, अगर आप रोमैंस के दिवाने हैं तो आपको इस ड्रामा में भड़पूर रोमैंस देखन पड़ा जाती है, और वो उन दोनों की Dop。 पेट की बीच में नफरत पैदा करने लगती है। आगे पैट का दोस्त जून पैट को कहता है कि तुम्हारे उपर बहुत ही खत्रा मन रारा है। इसलिए तुम्हारे उपर का बैडलुक हट सके। पर पैट को इस बात पर भरोसा ही नहीं होता। और वो कहती है। तो चुन कहता है यही तो पते की बात है तुम्हारी लाइफ बिल्कुल अच्छी चल रही है इसलिए तो लोगों की नजर तुम्हें जादा लगेगी इसलिए तुम्हारे इस बेडलग को उतारने के लिए तुम्हें दान पुन्ट करना ही होगा और जुन उसे जबर्दस्ति अपने साथ लेकर चला जाता है दोसी तब हमारी ही रोहिन नालंदा की इंट्री होती है जो अपने पापा से अपने प्यार के लिए लड़ रही होती है और उसके पापा उन दोनों के रिष्टे को एकसेप नहीं कर रहे होते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि नालंदा जिस लड़के से प्यार करती है और वो जिससे साधी करना चाहती है वो एक नमर का फ्रोड है वो बस पैसों के लिए उसका इस्तमाल कर रहा है और उससे साधी कर रहा है और नालंदा के पापा नालंदा को समझाते भी है पर नालन्दा के आखों पर तो प्यार की पटी बंदी हुई होती है जिस वजह से वो अपने पापा की भी नहीं सुनती और वो कहती है पापा मेरे पास बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है और मैं इस कम टाइम में अपनी लाइफ में वो सब करना चाती हूँ प्रिस पापा हमारे तिस्ते को accept कर लीजिए पर ऐसा लड़का नहीं है वो मुझसे बहुत ही प्यार करता है तो उसके पापा अपनी बेटी को समझा समझा कर ठक जाते हैं पर उसकी बेटी समझती ही नहीं और नालंदा के पापा नालंदा की बिमारी की वज़े से अपना दिल देगा इसके बाद तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी और अपनी लाइफ में वो सब कर पाओगी जो तुम करना चाती हो आगे पैतार नालंदा की पहली मुलाकात मंदिर में होती है और दोनों की रूब अगवान के सामने एक दूसरे से कनेक्ट हो जाती है पर ये बात उन दोनों को पता नहीं चलती और वो दोनों एक दूसरे को इग्नॉर करके वहां से चले जाते हैं आगे वो दोनों सारे मंदिर में परनाम करते हैं और उसके बाद उन्हें एक नया जीवन मिलेगा और उन्हें अपने नये जीवन का मकसद धूनना होगा कि आखिरकार उन्हें ये नया जनम क्यूं मिला है तो वो दोनों जैसे ये सारी बाते सुनते हैं वो तो पुरी तरा सौक्ट हो जाते हैं और वो लोग इस बात पर ज़्यान ही नहीं देते क्योंकि उन्हें इनका मतलब ही समझ में नहीं आता। जब उसकी वाइफ देखे तो उन दोनों के बीच बहुत बरा जगरा हो और उसके वाइफ उसे छोड़ कर चली जाए। जब जब तो पैट यह बात सुनकर सांथ हो जाती और वो समझ भी जाती है। अपनी लाइफ कैसे गुजारेगी। और पैट के दिल में यही डर बैट जाता है। अगर उसके पती ने भी उसे धोखा दे दिया तो उसकी हालत भी उसकी मौम की तरह ही हो जाएगी। दूसी तब पै अपनी वाइफ को यह बताता है कि बहुत जल्द उसकी कमपनी सा डाउन होने वाली है क्योंकि उसके पास माल बनाने के लिए पैसे नहीं है। और पै इतने प्यार से भीक मांगता है कि किसी को पता भी नहीं चलता है कि वो अपनी ही वाइफ से पैसे मांग रहा है तो उसकी वाइफ भी अपने पते की चुपरी चुपरी बातों में आ जाती है क्योंकि वो पैसे बहुत ही प्यार करती है और वो पै को तकलिफ में नही करोर रुपे लिये थे और अब उसे फिर से 20 लाग रुपे चाहिए तुम्हें समझ में नहीं आ रहा वो बस पैसों के लिए तुम्हारा इस्तमाल कर रहा है तो नालंदा अपने पापा को कहती है पापा पे के बारे में ऐसा कैसे कह सकते हैं वो मेरा पती है और आपका दमाद हैं अभी उसका बिजनस ठीक नहीं चल रहा जैसे उसका बिजनस ठीक चलने लगेगा वो आपको प्रॉफिट कमाकर आपके सारे पैसे लोटा देगा तो नालंदा के पापा कहते हैं वो मेरा दमाद है इसलिए तो मैं लिहाश कर रहा हूं वरना मैं उसे कपका घर से बाहर निकाल फेकता पर इसी बात को लेकर बाप बेटी में बहस हो जाती है जिस वज़े से नालंदा की तबियत खराब हो जाती है आगे नालंदा के पापा को अपनी बेटी के लिए बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि नालंदा जब भी स्ट्रेस लेती है तो उसके पास इतना वक्त भी नहीं होता, कि वो अपने दिल के साथ जी पाई, इसलिए वो जल से जल अपनी बेटी का हार्ट टांस्प्लांट करवाना चाहते हैं, पर उन्हें कोई हार्ट डोनर मिलता ही नहीं, दूसरी तर नालंदा का मकार पती अपनी मासुका के साथ गुलचरे उड़ा रहा ह होता है, तो उसकी मासुका कहती है, तुम अपनी वाइफ को डैवोर्स दे कर मुझसे कब साधी करने वाले हो, तो पे कहता है बहुत जल लेकिन उससे पहले मुझे उससे पैसे तो निकलवाने दो, जब मैं उस बेवकुफ लड़की से धेर सारे पैसे निकलवा लूँगा, उसके बाद मैं उसे डैवोर्स दे दूँगा, और तुमसे साधी कर लूँगा, और उसके बाद हम दोनों खुसी-खुसी रहेंगे, पर उसकी मासुका को ये सब रास नहीं आता, क्योंकि पे बहुत दिनों से ऐसे ही बहाने बना रहा होता है, तो उसकी मासुका को भी गु और तुम उसके बोलेपन का फाइदा भी उठा रहे हो, और यहाँ पर नालंदा के पापा पे की किलास लगा ही रहोते हैं, कि तब उधर से नालंदा आ जाती है, और अपने पापा को कहती है, पापा प्लीज आप मेरे मामले में मत बोले, मेरा पती इतना भी बुरा नहीं ह जितना आप उसे समझते हैं, वो मुझसे बहुत प्यार करता है, अगर हम आपसे थोड़े पैसे मांगी रहे हैं, तो क्या हो गया, हम आपको वापस लोटा देंगे ना, और नालंदा अपने पापा के सामने, अपने मकार पती की साइड लेती है, और उसे वहाँ से लेकर च अगरे दिन वो नागिन काविन और पैट के रिस्ते में जहर घोलने का एक सॉलिट प्लैन बनाती है, और अपनी दोस्त को अपने ही ऑफिस में से ल परसन की नोकरी दिलवा देती है, और उसके बाद किसी बहाने से वो उसे काविन के साथ भी भेज देती है, पुरा होटल पैट के पास जाती है, और उसके दिमाग में ये बात डालती है, कि उसकी दोस्तिक नमर की चालू लड़की है, जब भी वो कोई हैंसम बंदा देखती है, वो उसके साथ फलर्ट करने लगती है, तो पैट जैसे ये बात सुनती है, वो तो पुरी तरह सॉक्ट हो जाती है, और वो अपने पती को ढूनने के लिए होटल के चारों चकर काटने लगती है, दोसीता पैकी मासुका भी पै और नालंदा का रिस्ता तुरवाने के लिए, नालंदा को उसके और पैके अफ्यर के बारे में बता देती है, तो नालंदा जैसे ये सब सुनती है, उसे तो इस बात पर बिलीव नहीं होडा, तो आकर होटल में खुद देख लो कि तुम्हारा पती मेरे साथ रंगरलिया मना रहा है, दोसीता वो चुरेल काविन को सेड्यूस करने की कोसिस करती है, और काविन ये सब देख को पूरी तरा सौक्ट हो जाता है, और वो अपने आपको चु प्रामिस किया था कि तुम मुझे कभी भी धोखा नहीं दोगे, लेकिन तुमने अपना प्रामिस तोड़ा, मैं ही बेफकूप थी जो तुमसे उमीद लगा कर बैठी थी कि तुम कभी भी मुझे धोखा नहीं दोगे, ये जानते हुए कि तुम पहले एक प्ले बॉइ वाइफ को समझाने की बहुत कोसिस करता है, कि जैसा उसने देखा वैसा उन दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ, पर उसकी वाइफ उसकी एक बात भी नहीं सुनती और वहां से चली जाती है, तो काविन भी उसके पीछे पीछे जाता है, और उसे कॉल भी लगाता है, पर मां जाकर उसे पता चलता है कि उसका पती सच में उसे चीट कर रहा है और वो अपनी मासुका के साथ गुल चर्य उड़ा रहा है नालन्दा का ये सब देख कर तो दिल ही तूट जाता है अर इसी सत्मे की वजह से उसकी तबियत खड़ाब हो जाती है तो पे नालंदा की ऐसी हलत देकर तो पुरी तरह सौक्ट हो जाता है और वो उसे हॉस्पितल लेकर जाता है और इधर पे की मा सुका यह सब करके बहुती खुस हो रही होती है और वो भगवान से दुआ कर रही होती है कि नालंदा मर जाए दूसी तब पैट का एक्सिरेंट हो जाता है तो काविन अपनी वाइप की ऐसी हालत देखकर तो पुरी तरह सौक्ट हो जाता है तो पैट कहती है अगर मुझे कुछ हो जाए तो प्लीज हमारे बेटे बोट का बहुत ही अच्छे से खयाल रखना उसे प्यार देना तो काविन कहता है तुम ऐसी बाते क्यों कर रही हो तुम्हें कुछ भी नहीं होगा हम तीनों साथ रहेंगे तुम्हारे बिना हमारी फैमली अधूरी है तुम्हें कुछ भी नहीं हो सकते तुम हमें इस तरह छोड़ कर नहीं जा सकती समझी दूसी तब नालंदा की तविए बहुत ही खराब हो जाती है और अगर अगर अभी उसका हार्ट टांसप्लाट नहीं हुआ तो वो मर भी सकती है तो नालंदा के पापा अपनी बेटी की ऐसी हालत देखा पुरी तरह सौक्ट हो जाते हैं कि तब उदर से एक नर्स आती है और बताती है कि एक पैसेंट आया जिसकी हालत बहुत ही खराब है तो नालंदा के पापा पैट को देखने के लिए जाते हैं जब वो उसकी कंडिशन को देखते हैं तो वो बताते हैं कि हम इस पर उपरेट नहीं कर सकते क्योंकि इसके दिमाग में बहुत ज़्यादा खुन जमा हो गया है और उपर से इसका ब्रेन भी डेड हो गया है अब इस पैसेंट की बचने की कोई उमीद नहीं है आगे नालंदा के पापा काविन को जाकर बता देते हैं कि उसकी वाइफ अब इस दुनिया में नहीं रही तो काविन ये बात सुनकर तो पुरी तरह सदमे में चला जाता है उसके बाद नालंदा के पापा बिना काविन के इजाज़त के उसकी वाइफ का दिल निकाल कर अपनी बेटी को लगा देते हैं और इस बारे में किसी को कानो कान भनक भी नहीं लगती इधर काविन अपनी वाइफ के जाने का गम बरदास्त नहीं कर पाता और वो पागलों की तरह रो रहा होता है और दूसी तरफ काविन की वाइफ का दिल नालंदा के जिस्म में धरक रहा होता है आगे काविन अपनी साली को कॉल करके बता देता है कि अब उसकी बेहन इस दुनिया में नहीं रही तो वादी जैसे ये सुनती है उसके पैरो तले तो जमीनी खिसक जाती है और वो फूट फूट कर रोने लगती है आगे पैट का अंतिम संसकार मनाया जाता है तो सारे लोग उसे सरधानजली देने के लिए आते हैं तो डॉक्टर भी अपनी नर्स जैन के साथ पैट को सरधानजली देने के लिए आता है और वो पैट से माफी भी मांगता है कि वो उसे बचा नहीं पाया और वो उसका सुक्रियादा भी करता है कि उसकी दिल की वज़ा से आज उसकी बेटी का दिल धरक रहा है और उसकी बेटी इतने बरसों बिमार होने के बाद अब वो ठीक हो रही है आगे काविन अपने बेटे को जाकर बता देता है कि उसकी मौम अब इस दुनिया में नहीं रही लेकिन तुम्हारा मरना लिखा हुआ था तो इसमें मैं क्या करूँ लेकिन जो भी हुआ वो बहुत ही अच्छा हुआ इसलिए अब तुम अराम करो क्योंकि अब मैं तुम्हारे पती और तुम्हारे बेटे के साथ पूरी लाइफ गुजारूंगी दूसी तब जब नालंदा को होस आता है तो वो नालंदा नालंदा नहीं रहती बल्कि पैथ हो जाती है और पैथ जब अपने आपको नालंदा के रूप में देखती है वो तो पुरी तरह सौक्ट हो जाती है कि आखर कर ये सब क्या हो रहा है कि तब हुदर से नालंदा के पा पापा अपनी बेटी की पूरी जाँच परताल करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि अब उनकी बेटी अब उनकी नहीं रही ये तो पूरी पैट है कि नालंदा के दिल और दिमाग में सिप पैट के ही यादे बसी हुई होती है तो नालंदा के पापा ये सब देखा पूरी त को दे दिया आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं तो नालंदा के पापा कहते हैं तुम्हारी हलत भहुत ही खड़ाब थी और तुम्हारे बचने का भी कोई चांस नहीं था और मेरी बेटी मौत के मुझे कोई रास्ता भी नहीं सूज रहा था इसलिए मैंने ये सब किया बेटे के पास मेरा बेटा मेरे विना कैसे रह रहा होगा प्लीज मुझे घर जाने दीजे तो डॉक्टर कहते हैं तुम कैसे घर जा सकते हैं तुम्हारी पहचान पूरी तरह बदल गई है अगर तुम घर वापस चली भी गई तो तुम्हारा पती और तुम्हारा बेटा त में कभी भी नहीं पहचानेगा. तो नालंदा कहती है मैं कोई ना कोई रास्ता ढूंड लूंगी प्लिस मुझे यहां से जाने दीजे. तो नालंदा के पापा भी अपनी बेटी को जाने की परमिशन दे देते हैं और उसे कहती है कि मैं पैट हूँ तो जून कहता है मजाब करना बंद करो मेरी दोस्त कुछ दिन पहले ही मर चुकी है तो नालंदा जून को पैट की ऐसी ऐसी बाते बताती है जिसे सुनकर जून तो पूरी तरह सौक्ट हो जाता है और उसे यकीन हो जाता है कि जो लड़की उ मिलना चाहती हूं तो जून कहता है अगर तुम इस तरह अपने बेटे से मिलने के लिए जाओगी तो तुम्हारा बेटा कभी भी तुम्हें नहीं पहचानेगा तुम्हारा पते भी तुम्हें नहीं पहचानेगा तुम्हारा पते भी तुम्हें नहीं पहचानेगा तुम्हा माँ को याद करके फूट फूट कर रो रहा होता है तो पैट अपने बेटे को इस तरह रोते हुए देखकर तो पूरी तरह तूट जाती है दूसी तब काविन की मॉम उस नागिन को पैट का पोजिशन दे दे ताकि काविन के सर से थोड़ा काम का बोश कम हो सके पर ध्यान रखो और काविन के कहकर वहां से चला जाता है तो पिचारी नागिन का ये सब सुनकर तो खूनी खूलने लगता है इधर पैट को अपने बेटे की हालत बरदास नहीं होती और वो अपने बेटे से मिलने के लिए जाने लगती और वो कहती है मैं जाकर सब को सच बता दोगी तो जून कहता है अगर तुम जाकर सब को सच भी बता दोगी तो कोई भी तुम्हारी बात पर बिलीव नहीं करेगा तो पैट कहती है तुम क्या चाते हो कि मैं इसी तरह हाथ पर हाथ धरे बैठी रहूं और अपने बेटे को तरपते देखती रहूं तो जून कहता है मैं जानता हूं तुम बहुती तकलीफ में हो लेकिन अगर इस तरह तुम जजबात में आकर कोई फैसला ले लोगी तो बात में तुम्हें ही पस्ताना होगा एक बार रुख जओक मैं घर का जायजा लेकर आता हूं और उन्हें इस बात पर यकिन दिलाने की कुसिस करता हूं उसके बाद ही तुम कुछ करना आगे जून काविन के घर जाता है और उन्हें एक चमतकार के बारे में बताता है कि क्या आप लोगों को इस बात पर यकीन है किसी इंसान के मरने के बाद उस इंसान का दिल किसी और इंसान को लगा दिया जाए तो उस मरे हुए इंसान की आत्मा उस इंसान में चली जाती है तो वो लोग जुन की इस बात पर भरोसा नहीं करते और कहते हैं तुमने कहां से ये कहानी सुनी है ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होती तो धुन समझ जाता है कि ये लोग कभी भी नालंदा की श्टोरी पर यकीन नहीं करेंगे आगे वो नागिन काविन को अपनी चुपरी चुपरी बातों में फसाने की कोसिस करती है पर काविन उसकी किसी भी जहासे में नहीं आता जिस वज़ा से उस नागिन को बहुती गुसा आता है दूसी तब जून पैट को आकर बताता है कि कोई भी उसकी इस कहानी पर यकीन नह पिर मैं क्या करूँ मैं अपने बेटे से मिलना चाहती हूँ मैं उससे कैसे मिलू और मैं अपने पती से बीपदा लेना चाहती हूँ कि आखेकर उसने मेरे साथ ऐसा क्यो किया। और नहीं उसके ससूर बतारे होते हैं जिस वज़ा से ससूर और दमाद में जम कर लड़ाई होती है लेकिन तभी वहाँ पर थाना आ जाता है और वो पे को रोक लेता है आगे पे पुरीता बुखलाया हुआ होता है क्योंकि अगर उसकी वाइफ उसके हाथ से सोने की चिरिया चली जाएगी और जब तक उसकी वाइफ उसके चुंगल में रहेगी तभी तक तो उसका दाना पानी भी चलता रहेगा तो पे अपनी वाइफ को ढूनने के लिए पुलीस का सहारा लेता है और अपने ससूर पर केस कर देता है कि वो उसकी वाइफ से मिलने नहीं दे रहे है और यहाँ पर पुलीस वाले नालंदा के पापा से बारतलाप करी रहे होते हैं कि तबी घर से नालंदा आ जाती है तो पे जैसे ही नालंदा को देखता है वो बहुत ही खुश हो जाता है और कहता है वाईफी तुम कहां थी? मैं तुमें कब से ढून रहा था तो नालंदा जैसे ये जानती है कि ये कमीना उसका पती है वो तो पूरी थरा सौक्ट हो जाती है और अपने पापा को लेकर अंदर चली जाती है आगे पेट नालंदा की पापा को कहती है मैं घर वापस आना चाहती हूं कि कि यहां सके तो आजाएगी पर उसे ना लंदा की कोई भी बात याद नहीं है, फिर वो यहांपर कैसे रहएगी, सब को इस पर सक नहीं हो जाएगा, कि इसका बिहेवियर बहुत ही ajiब है ना लंदा से, तो ना लंदा के पापा कहते हैं, मेरे पास इसका भी एक हल है, आगे ना लंदा क पापा पैट के सच्चाई छुपाने के लिए सब को ये बताते हैं कि उनकी बेटी की यादास चली गई है सरजरी के बाद ये सब नॉर्मल है वो बहुत जल ठीक हो जाएगी लेकिन तब तक प्रीज इसका अच्छे से खयाल रखेगा तो पैट जैसे ये बाद सुनता है वो तो पुरी तरह सौक्ट हो जाता है और उसे इस बात पर बिलीव नहीं होता तो अपनी वाइफ के पास जाता है और उसे से ड्यूस करने की कोसिस करता है तो नालंदा खीच कर उसे थपर मारती और कहती है अगर आयंदा से तुम मेरे करीब आए तो मैं तुम्हारी टांगे तोर दूँगी नालंदा ऐसे भीव नहीं करती थी जैसे अब वो कर रही है आगे पैट नालंदा के पापा से नालंदा की सारी डोकॉमेंट्स मांगती है ताकि वो काविन की कमपनी में सेकेटर की जॉब के लिए अपलाई कर सके और इसी जॉब के जरिये वो अपने बेटे के करीब जा सके और अपने पती से बदला ले सके तो नालंदा के पापा खुछी-खुछी पैट को नालंदा की सारी डोकॉमेंट्स दे देते हैं अगले दिन नालंदा की मुलाकात काविन से होती है तो काविन उसे देखकर नहीं पहचानता और उसे इग्नौर करके वहां से चला जाता है तो नालंदा भी काविन का पीछा करती है, तो केक सोप पर एक लड़की काविन पर लाइन मारने लगती है, तो काविन उसे बताता है कि वो साधी सुधा है और वो अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता है, इसलिए वो ट्राइ ना करे, तो नालंदा को ये सब देकर बहुती गुसा आता है, क्योंकि उसे लगता है कि उसका पती नाटक कर रहा है, कि वो एक लोयल इंसान है, जो सिर्फ अपनी वाइफ से ही प्यार करता है, आगे काविन अपने एक क्लाइन से मिलने के लिए जाता है, तो वो क्लाइन भी काविन पर डोरे डालने लगती और कहती, अब तुम्हारी वाइफ नहीं है, तो क्यों ना हम दोनों, तो काविन कहता है, मैं अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता हूँ, और मैं उसे धोखा नहीं दे सकता, तो वो लेडी कहती है, लेकिन अब तो तुम्हारी वाइफ मर चुकी है, तो काविन कहता है, वो भले ही मर चुकी है, लेकिन मेरी दिल में वो अभी भी जिन्दा है, और मैं पूरी जिन्दगी अपनी वाइफ से ही प्यार करता रहूँगा, तो लेडी फिर भी काविन का पीछा नहीं जोडती और उस पर डोरे डालने लगती है तो पैट को भी ये सब देखकर बहुती गुसा आ जाता है और वो उस लेडी के पास जाते है और वो कहती है जब ये क्यार आए कि वो अपनी वाइब से बहुत प्यार करता है और इसकी वाइब के जगहां इसके दिल में कोई और नहीं ले सका तो तुम मक्ही की तरह इसके उपर भिनविना क्यू रही हो तो लेडी कहती है तुम कौन होती हो हम दोनों के बीच में बोलने वाली तो काविन भी उससे पूछता है कि तुम कौन हो तो नालंदा कहती है मैं आपकी होने वाली सेकेटरी हूँ जो कल आपके यहां इंटर्यू देने के लिए आ रही है दोनों लेडीज एक दूसे को टसन दिखाती है